आप दस दिन गिनना एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस और मोधी जी का जवाब दस दिन के अंदर कॉंग्रेस पार्टी मध्यप्रदेश के हर किसान का कर्जा माँद करके देदीगी मध्यप्रदेश की रॉयली में दिया गया राहूल गांधी का ये भाशन तो आपको याद ही होगा राहूल गांधी ने उंगलियों पर दिन गिनते हुए ये कहा था कि मध्यप्रदेश में सत्ता आते ही दस दिन के भीतर सभी किसानों का कर्जा माफ हो जाएगा राहूल गांधी के इस जासे में आकर प्रदेश की जनता ने कॉंग्रेस को जम कर वोड दिये और प्रदेश की सत्ता सोब दी प्रदेश की मुख्यमंत्री बने कमलनात कमलनात ने भी मुख्यमंत्री पत की कमान संभालते ही पहला काम ये किया कि उन्होंने किसानों की कर्ज माफी के फाइल पर दस्तखत किये और फिर शुरू हुआ धिंडोरा पीटने का खेल कॉंग्रेस ने जगा जगा सभाएं करके विज्यापन देकर ये बताने की कोशिश की कि उन्होंने सत्ता हसिल करने के साथ दिन के भीतर ही किसानों का दो लाग रुपे तक का कर्ज माफ कर दिया है लेकिन ये सच नहीं है सरकार 75 दिन पूरे होने के बाद भी अपने वाइदे को पूरा नहीं कर पाई है किसानों के आवेदन जमा हो चुके हैं जन्नित किसानों को प्रमान पत्र दे दिये गए हैं लेकिन बैंकों में पैसा नहीं होने की वजह से किसान ठगा सा महसूस कर रहे हैं अब रविबार को जैसे ही लोगसभा चुनाव का एलान हुआ और आचार सहीता लगी तो मुख्यमंत्री के नाम से किसानों के मोबाइल पर तनादन मैसेज बजने शुरू हो गया ये मैसेज मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ के हवाले से भेजा गया था मैसेज में लिखा हुआ है कि लोगसभा चुनाव की आचार सहीता लग चुकी है इसलिए कर्ज माफी को मंजूरी नहीं मिल पाई है अब चुनाव के बाद शीगर ही मंजूरी दे दी जाएगी किसानों के मोबाइल पर जैसे ही मैसेज मिला वो मैसेज को पढ़कर एक बार फिर से सरकार की और से कर्ज माफी करने के नाम पर ठगासा महसूस कर रहे है वो मान रहे हैं कि उनके साथ एक बार फिर सरकार ने छलावा किया है कर्ज के बोच तले दबे इन किसानों को विधान सभा चुनाव के पहले कर्ज माफी का जो सपना दिखाया गया था वो लोक सभा चुनाओ का विगुल बचते ही मुर्जा गया है पहले किसानों के मुबाइल पर ये मैसेज गये थे कि उनके कर्जे माफ हो चुके हैं लेकिन चुनाओ की आचार सहीता लगते ही दूसरे मैसेज उनके मुबाइल पर आने लगे जिसमें लिखा गया है कि अब आचार सहीता के वजह से आपका कर्जा माफ नहीं हो पाएगा चुनाओ खत्म हो जाएंगे तब आपका कर्जा माफ होगा अब किसानों की चिंता बढ़ गई है कि उन पर चड़ा हुआ कर्ज अगर उन्होंने 31 मार्ज तक नहीं चुका आया तो खाता वोर ड्यू हो जाएगा और भविश्य में मिलने वाला कर्ज भी वो नहीं ले पाएंगे विबाग के अपसर भी मानते हैं कि किसानों को कर्ज माफी के प्रमान पत्र तो मिल चुके हैं लेकिन उनके बैंक खातों में अब तक राशी नहीं आई है इस वज़े से उनका कर्ज भी माफ नहीं माना जा रहा है बैंक के अधिकारी भी किसानों से यही कह रहे है कि जब उनको राशी मिल जाएगी तब ही उनका कर्ज माफ माना जाएगा आपको बता दे कि कर्ज माफी योजना के पात्र किसानों के मोबाइल पर जो मैसेज आ रहा है उसे HP, JKMRY की और से भिजा जा रहा है इस मैसेज में लिखा हुआ है जै किसान फसल रिण माफी योजना में आपका आविदन बिला है लोग सभा चुनाव की आचार सहिता के कारण आपके रण माफी नहीं हो पाई है चुनाव के बाद शीघरिस वीकृती जावेगी शुब कामनाएं आपका कमलनात, मुख्यमंत्री अब इस मैसेच के बाद बीजेपी को चुनाव में कॉंग्रेस और मुख्यमंत्री कमलनात को घेरने का एक मौका बिल गया है अब देखना ये होगा कि कॉंग्रेस बीजेपी के इन आरोपों को कैसे पलटवार करती है वीके निउस की रिपॉर्ट